नमस्ते, डॉक्टर सहविसाची सकसेना, डारेक्टर अफ नियो एंट क्लिनिक इंदरापुरम गाजगेबाद and head of the department, Department of ENT Fortress Hospital वेड़ाव आज मैं आपको एक बहुत विशेश बात बताने के लिए यहां पर हूँ, जिसको बोलते हैं यह उन लोगों के लिए एक बून है, उन लोगों के लिए एक मिराक्ल है, जो जन्म से पैदा होते हैं, जो डेफ होते हैं, जो बोल नहीं पाते हैं, उनकी लिए एक miraculous device है जो मैं आ जाया हो यहां पर, जिसको बोलते हैं, cochlear implant. बच्चा पैदा होना, it's a god gift, कोई चाइल्ड अगर डेवलब हो किसी विकृती के साथ, किसी abnormality के साथ, अगर वो सुन नहीं सकता, अगर वो देख नहीं सकता है, तो it's a curse, it's a curse not just for the child, but for the parents also, कि उनके लिए बहुत बुरी बात ह अभी तक हमारे पास बहुत कुछ नहीं था, although science has been developing so far, but अब हमारे पास कम से कम एक बहरे बच्चे को hearing देने के लिए devices है, now that we have come up with these kind of issues and we are doing it very well and successfully in our hospital at our clinic, कोई बच्चा गूंगा नहीं होता है, लेकिन जो बच्चा सुन नहीं सकता है, वो बोल भी नहीं सकता, जैसे जो बाषि पिन जो बच्चा, इंगलिष घर में पैदा होगा, और कि हिंदी बोलने वाले घर में जर्मण बोलने वालों में जर्मी जर्मिन बोलेगा, उसी तरह से जब वो सुनेगा ही नहीं तो बोलेगा कैसे, इसलिए जब तक जो बोल नहीं पा रहा है, पहले उसकी hearing टेस् तो सबसे बेस्ट रहता है because यही development का part होता है जब brain का maximum development हो रहा होता है तो इसलिए बहुत जरूरी होता है कि अगर आपका बच्चा पैदा होता है और आप शुरू के 2-3 महिने में notice करते हैं he is not responding well to the sounds अगर बरतन गिरने पर आवाज देने पर वह रिस्पॉंड नहीं कर रहा है गरतन नहीं घुमा रहा है या किसी तरह का कोई reaction नहीं दे रहा है तो आप तुरण टेस्टिंग कर रहे हैं All the government of India ने एक screening program शुरू कर रखा है कि जो भी बच्चा पैदा होता है discharge होने से पहला है उसका एक OEE test किया जाता है जिसमें की उसकी अंदर कान की सुनने की शंता चेक की जाती है बट बहुत सारे centers पर यह available नहीं होता है तो वहाँ पर आपको अगर वो miss हो गया है तो शुरूआत की 2-3 महीने में टेस्टिंग जरूर कर रहा है अगर बच्चा भूंगा है बहरा है नहीं बोल पा रहा है तो हम कुछ CT scan MRI करके देखते हैं बच्चे का देखने के लिए कि अंदर से उसका anatomical development यानी कि उसका जो विकास हुआ है वो ठीक हो रहा है कि नहीं है अगर वो ठीक हो रहा है तो हमारे पास इस तरह की devices आ गए हैं जिनको हम उनको implant करके surgically बच्चे को hearing की power दे सकते हैं इसी में पहले आप machine लेके देते हैं कि अगर बच्चे का hearing aid से काम चल सकता है तो hearing aid चला कर देख ले बट अगर hearing aid से भी improvement नहीं हो रहा है तो हम cochlear implant करवाने के लिए advise करते हैं cochlear implant क्या होता है इसमें दो पार्ट होते हैं एक outer part एक inner part जो inner part होता है उसको surgery करके आप कान के पीछे से अंदर डाल देते हैं कान के उस हिस्से में जहां से एक electrode direct stimulation देता है आपके brain को तो यह पूरा ear bypass हो जाता है अकान अगर नहीं काम कर रहा है तो समझ लिए एक नया कान उसका बना दिया गया है electronically जो brain को direct stimulation देगा sound कैसे receive करेगा यह तो आपने internally डाल दिया sound receive करने के लिए external part होता है जो बाहर रहता है वो sound को process करता है और transmit करता है inner ear के अंदर surgery करेंगे एक से देड़ महीने के अंदर अंदर इसको switch on कर दिया जाता है और उसके बाद से बच्चे को आवाजे आनी शुरू हो जाती है बच्चे को train किया जाता है उसकी speech therapy उसकी behavior थरी भी करीती है और उसके बाद बच्चा बिलकुल ही normally सुन सकता है और धीरे धीरे उसक results best मिलते हैं हाला कि इनको बोलते हैं pre-lingual मतलब कि जिनकी भाषा आने से पहले ही problem शुरू आपने identify कर लिया बट इसके बाद होते हैं पोस्ट-lingual कुछ बच्चे इसके बाद होते हैं तो उनकी result थोड़े पूर होते हैं लेकिन फिर में भी उनमें मेहनत करके results लाई जा सकत मान लिजए कोई ऐसी मानसिक बِमारी हो गयी गिकर भाइए मरें शुद्만ना चला गया या उसने उसके बाद बोलना बंद कर दियान तो यह उनमें भी अच्छा काम करता है बालकि उनमें जादा च्छा काम करता वो थोड़ी electronic voice होती है तो बच्चे को train करना पड़ता है बढ़ ये बच्चे बिल्कुल पूरी तरह से normally बोल सकते हैं Finally मैं यही बोलना चाहूंगा किसी भी गूंगे बहरे बच्चे को मायूस होने के जरूरत नहीं है उनके parents के लिए आशा की केरण है हमारे पास cochlear implant है और आप वी हाँ वी आर गेटिंग गूड रिजल्स आउट आफ इट आप इसके लिए देखिए थोड़ा महंगा जरूर है बड़ जो best possible साहता होती है हम उझके लिए करते हैं पेशेंट के लिए और रिजल्स अच्छे मिलते हैं धन्यवाद